टाबर मांगे गोदी और देश मांगे मोदी।
मतलब समझाइए आप इसको।
सिंपल सा है, इस देश को मोदी की ज़रूरत है, ठीक है। और अगर मोदी 2024 में आते हैं तो एक नया चेहरा ही नहीं, देश का नया रूप भी आएगा सामने।
एक तरफ राहुल गांधी, एक तरफ ममता बनर्जी, एक तरफ नीतीश कुमार, ये सारे एक हो चुकी है। अगर ये सारे एक भी हो जाएंगे ना तो भी नरेंद्र मोदी को हटाना बहुत मुश्किल है।
तय है मोदी ही आएगा और मोदी ही चाहिए, आएगा नहीं, चाहिए ही मोदी, चाहिए ही मोदी।
मोदी ही आए, चाहिए ही मोदी।
अभी आके तो कहते मुझे दे दीजिए दस साल, मैं देश को सुधार दूंगा। अरे आपको इतना साल दिया, आपने क्या किया देश में? आपने देश में तो घोटाला किया।
2024 में प्रधानमंत्री के लिए कौन चेहरा सही लग रहा है?
नरेंद्र मोदी।
क्यों?
नरेंद्र मोदी ने देश के लिए विकास किया है।
क्या विकास किया?
विकास में अभी जैसा लगातार उनका द्वितीय वर्ष से शासक चला है, ट्रिपल तलाक हुआ है, और उसके बाद क्या नाम है अपना जम्मू कश्मीर धारा तीन सौ सत्तर हटा है, और उसके बाद किसान भत्ता योजना आया है, सैनिकों का सम्मान मिला है, और आज तक कोई भ्रष्टाचार से कोई लुप्त नहीं है। सबसे बड़ी बात यह है।
आप कह रहे सैनिकों को सम्मान, राहुल गांधी तो कह रहे हैं हमारी सेना पिट रही है, आप कह रहे सैनिकों को सम्मान दिया है सरकार ने।
देखिए देखिए राहुल गांधी जी उल्टा पुल्टी बात करते हैं, वो हमेशा सैनिकों का अपमान करते हैं। एक ऐसा प्रधानमंत्री था जो दिवाली और होली के साथ में प्रधानमंत्री जाकर खुद मिले हैं सैनिकों के साथ में। आप इसके पहले देखिए, जब इनकी सरकारें थी तो सैनिकों को पूरा मुआवजा नहीं मिलता था, लेकिन जब मोदी जी की सरकार आई थी सैनिकों को कितना सम्मान बढ़ा है। आज आज हर आदमी सैनिक का सम्मान कर रहा है। राहुल गांधी जी तो उल्टी पुल्टी बात करते हैं।
इतनी महंगाई कह रहे हैं राहुल गांधी, बेरोजगारी है, उसके बाद भी आपको मोदी जी दिख रहे हैं?
देखिए, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, कौन सी सरकार थी, किसकी सरकार में महंगाई? जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे उनकी सरकार में महंगाई थी। देखिए, महंगाई के साथ साथ पेमेंट भी बढ़ा है लोगों का। जब यूपीए की सरकार थी, जब छठा वेतन आयोग आया था तो किसकी सरकार आई थी? राहुल गांधी की जो सरकार थी, इनकी सरकार में कितने आदमी को इन्होंने रोजगार दे दिया था? ये तो फालतू वाली बात है कि हमने रोजगार, बेरोजगारी है, बेरोजगारी कोई नहीं है, रोजगार सबको मिल रहा है, जो जिसकी जितनी योग्यता है, योग्यता के अनुसार पर लोग पेमेंट उठा रहे हैं, पैसा पा रहे हैं, कोई बेरोजगार। राहुल गांधी जी क्या गारंटी थे? इनकी जब सरकार थी उन्होंने कितने आदमी को दे दिया था रोजगार? दिए थे किसी को रोजगार? या उन्होंने महंगाई पे क्या काबू किया? जब वो पार्लियामेंट में खुद नहीं बैठते थे, जब वो सरकार थे तो पार्लियामेंट बाहर घूमते थे, पार्लियामेंट में बैठते नहीं थे। ये तो क्या है, राहुल गांधी जी ऐसी बात करते हैं अनाप शनाप। अभी वो परिपक्व नहीं है नेता बनने के लिए, प्रधानमंत्री के लिए। प्रधानमंत्री बनने के लिए परिपक्व नेता की ज़रूरत है। उनको मालूम ही नहीं, पार्लियामेंट में बैठे ही नहीं है, उनको भारत की हिस्ट्री के बारे में मालूम ही नहीं है। कहीं जाते हैं कुछ बोल देते हैं, कहीं जाते हैं कुछ बोल देते हैं।
कहते हैं भाजपा वालों ने लोगों को बांट दिया, धर्म के नाम पर बांट दिया।
देखिए, भाजपा की सरकार एक ऐसी सरकार है, इसमें हिंदू, मुस्लिम, दलित, सिख सभी सभी एकदम जी रहे हैं अच्छे से। और जब इनकी सरकार थी, इन्होंने बांटने का काम किया है। उन्नीस सौ चौरासी में सिख दंगा किसके सरकार में हुआ था? इनकी सरकार में हुआ था। जम्मू कश्मीर में ब्राह्मणों का हत्या हुआ था, किसकी सरकार हुआ था? इनके सरकार में। बताइए, मोदी जी की सरकार में कहीं भी दंगा हो रहा है? नहीं हो रहा है। रीपोलिंग कहीं होता था, इनकी सरकार में सारे होता था। अभी ये कहते हैं कि भाजपा वालों ने ये कर दिया। ये तो क्या है कि आरोप लगा रहे हैं। इनकी सरकार खुद भ्रष्टाचार से धर्म को बांटने का काम किया है, हिंदू मुस्लिम को इन्होंने खुद किया है। बाकी मोदी जी की सरकार में ऐसा कुछ नहीं है। इत, इतने लंबे वर्षों तक था, जम्मू कश्मीर धारा तीन सौ सत्तर क्यों नहीं हटा हटा पाए राहुल गांधी जी? अयोध्या में राम मंदिर क्यों नहीं बनवा पाए? ये तो बात है।
तो लोग कहते हैं कि क्या राम मंदिर से खाने को मिल जाएगा, उससे गुजारा हो जाएगा गरीबों का?
देखिए भैया, राम मंदिर से खाने का गुजारा नहीं हो सकता है, लेकिन क्या है, इतना लम, लंबे वर्षों तक विवाद चलता हुआ, अगर यही उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार होती या इनकी सरकार होती तो हंड्रेड वन परसेंट दंगा होता। लेकिन जब मोदी जी और उत्तर प्रदेश में योगी जी की जब सरकार थी तो एक भी दंगा नहीं, इतना प्रशासन टाइट करके एकदम निष्पक्ष फैसला हुआ। आपको सरकार, देश की जनता ने इतना लंबे वर्षों तक दिया, आपने देश के लिए क्या किया? आपने अस्पताल बनवाया हो तो बतवा दीजिए। सड़क के हाल देखो बेहाल था। अभी आके तो कहते मुझे दे दीजिए दस साल, मैं देश को सुधार दूंगा। अरे आपको इतना साल दिया, आपने क्या किया देश में? आपने देश में तो घोटाला किया, आपका तो घोटाले वाली सरकार थी, इसीलिए जनता ने इनको खेद दिया था। अगर ये इतना परफेक्ट होते तो अमेठी से चुनाव नहीं हारते। अमेठी से क्यों चुनाव हार गए? क्योंकि जनता से मिलते ही नहीं थे। आज आज इनको आवश्यकता पड़ी है। आज ये भारत जोड़ो यात्रा निकले हैं। भारत जोड़ो यात्रा में भारत तो एक विश्व के शक्ति के रूप में बढ़ रहा है। भारत कब टूटा हुआ था? इन्होंने कभी जनता से मिले थे? अभी जब इनको पता लगा कि अब मुझे जनता से मिलना है, इनके नेता खुद टूट रहे हैं, इनके नेता खुद जा रहे हैं। मोदी जी के बारे में तो सुबह से लेकर शाम तक मोदी जी मोदी जी ने ये किया, इन्होंने क्या किया देश की जनता के लिए? congress परिवार सबसे लंबे लंबे वर्षों तक था, देश के लिए क्या किया congress ने? congress ने सिर्फ हिंदू मुस्लिम का विभाजन किया है देश में।
congress ने किया है विभाजन।
विभाजन बिल्कुल हंड्रेड परसेंट congress ने ही विभाजन किया है, जो आज एक congress ने एक सतरूढ़ पार्टी रह के देश में और सबसे लंबे तक कोई विकास का काम नहीं किया है।
अच्छा, तो अब क्या लग रहा है फिर राहुल गांधी ये यात्रा जो कर रहे हैं इससे कुछ फायदा नहीं मिलेगा?
देखिए, अच्छी बात है, राजनीतिक दल हैं, उनको यात्रा करना चाहिए, लेकिन इनसे कोई फ़ायदा नहीं मिला क्योंकि जनता समझ चुकी है। congress को लंबे वर्षों तक हमने उनको दिया शासन में, उन्होंने देश की जनता के लिए क्या किया है? कुछ नहीं किया। देश में घोटाला हुआ है, सिर्फ अपराध होता था, कसाब हत्या, कहीं सिख दंगा, कहीं ब्राह्मणों की हत्या, कहीं दलित का हत्या, यही हुआ, यही हुआ है। आज ये कहते हैं कि क्या नाम है कि बीजेपी नफरत फैलाती, आए थे यहाँ पे लाल किले पे, तो इन्होंने बोला नफरत, कौन सा नफरत फैला? नफरत तो आपने फैलाया था सबसे लंबे वर्षों तक जम्मू कश्मीर में। उस समय पंडित जवाहरलाल नेहरू जब भारत के प्रधानमंत्री, प्रथम प्रधानमंत्री थे, उसी समय से देश में ही तो ये हुआ है। धर्म के नाम पर इन्होंने वोट लिया है, मुस्लिम के नाम पर वोट लिया है।
इन्होंने कभी एक धर्म को लेकर, कभी एक कास्ट को लेकर कोई काम किए हों तो बताइए राहुल गांधी जी का। आ,
वापिस आता हूँ आपके पास। क्या नाम है आपका?
आयुष।
तो आयुष जी, आपको क्या लगता है 2024 के लिए हम बातचीत कर रहे हैं, कौन चेहरा सूटेबल रहेगा देश के लिए, राहुल गांधी या नरेंद्र मोदी?
टाबर मांगे गोदी, देश मांगे मोदी।
दोबारा बोलिए,
टाबर मांगे गोदी और देश मांगे मोदी।
मतलब समझाइए आप इसको।
सिंपल सा है, इस देश को मोदी की ज़रूरत है, ठीक है। और अगर मोदी 2024 में आते हैं तो एक नया चेहरा ही नहीं, देश का नया रूप भी आएगा सामने।
अच्छा, कैसे आएगा? अभी साढ़े आठ साल से ज़्यादा सरकार हो गई, वो कह रहे राहुल गांधी केवल महंगाई दी, बेरोजगारी दी, आपसी भाईचारा खराब कर दिया, आप कह रहे हैं देश का नया चेहरा सामने।
पहले सिर्फ पहले पहले दुनिया में मोदी ना मोदी ना इंडिया कोई किसी को नहीं जानता था। आज हर जगह सिर्फ एक ही चेहरा है, इंडिया इंडिया इंडिया, ठीक है।
अच्छा,
आप अगर कहीं भी जाओगे तो ये है कि जहाँ किसी और देश की वैल्यू नहीं है वहाँ आज इंडिया की वैल्यू है। और रही बात महंगाई की, क्या पीछे ही एक ही ज़माने में रहना है क्या? जो पचास आने चलते थे, एक एक रुपया चलता था, तो देश जैसे आगे बढ़ता जाएगा वैसे ही तो महंगाई बढ़ती जाएगी ना।
तो देखिए आपकी जेब में तो सौ का नोट होगा, लेकिन पचास आने वाले भी तो लोग हैं, वो कहाँ से करेंगे, खाएंगे बेचारे।
तो उसके लिए भी तो सरकार कर रही है ना कुछ ना कुछ, इतनी नई नई योजनाएं लेके आ रही है, ठीक है। जैसे केजरीवाल जी हैं, ठीक है, केजरीवाल जी ने दिल्ली का जो पे स्केल है वो कितना अच्छा कर रखा है, ठीक है। तो इस देश को अपने योगी जी जैसा व्यक्तित्व, केजरीवाल के जैसी सोच और मोदी जी के जैसे डिसीजन लेने वाला होना चाहिए।
अच्छा, मोदी जी बढ़िया डिसीजन लेते हैं।
बिल्कुल
वो तो आरोप लगाते हैं कि लोगों को बांट देते हैं मोदी जी धर्म के नाम पर। राहुल गांधी हर रोज कहते हैं अपनी सभाओं में कि हिंदू मुसलमान बट गया मोदी जी की सरकार आने के बाद।
नहीं, ऐसा कुछ ही नहीं है। अगर ऐसा होता तो वो जो अपने मोदी जी हैं वो किसी दूसरे देश में जाके वो ऐसा नहीं करते, ठीक है। उनके लिए हर कोई बराबर है और देश का जो पीएम होना चाहिए वो ऐसा ही होना चाहिए। उसके लिए ना हिंदू ना मुस्लिम, उसके लिए सब एक भाई है, सब एक परिवार है।
तो राहुल गांधी जो है भारत जोड़ो यात्रा लगातार कर रहे हैं, तो क्या लग रहा है इस यात्रा का क्या असर है?
कुछ ही नहीं है, सब दिखावटी है, सब फर्जीवाड़ा है, सब फर्जीवाड़ा है, सब नाम बनाने का है और कुछ ही नहीं है, बस
फर्जीवाड़ा है? अच्छा, ये नाम बनाने का खेल है, तो प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे इस यात्रा से?
सब नाम बनाने का खेल है। और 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 कुछ दिखा नहीं। हाँ तो चलो भारतीय जोड़ो यात्रा कर लेते हैं।
अच्छा
बेचारा बेचारे बे, बेचारे बेरोजगार हो गए ना वो,
अच्छा, राहुल गांधी बेरोजगार हो गया।
राहुल गांधी बेरोजगार हो गए, इसलिए कुछ और नहीं मिला तो चलो bharat jodo yatra कर लेते हैं।
वो कह रहे हैं कि नफरत छोड़ो भारत जोड़ो, भाजपा ने नफरत फैलाई है वो सब छोड़िए और भारत को जोड़ने हमारे साथ आइए।
तो नफरत किसको है? मुझे तो नहीं है, ना इनको है ना उनको है। सब आपस में जो पहले पहले ये था कि हाँ इतनी चोरी चकारी होती थी, इतना गुंडागर्दी राज था नोएडा में आप जाके देखो, लेकिन जब से ये बीजेपी सरकार आई है आज नोएडा में सब हर परिवार एक चैन से रात को सो रहा है। बट पहले तो ऐसा नहीं था।
दुनिया में कितनी पहले ये आतंकवादी घटनाएं होती थी, बट आज तो नहीं होती हैं। तो सारी चीज़ें जो धीरे धीरे कम भी तो होती जा रही है ना। और एक टाइम ऐसा आएगा जहाँ पे लोग है ना गुने गुनाह करने से पहले या कोई भी देश गुनाह करने से पहले दस बार सोचेगा,
तो दस बार सोचना पड़ेगा कुछ भी करने।
पड़ेगा।
तो फिर चौबीस में तय मान लें आपकी तरफ से मोदी है,
तय है मोदी ही आएगा और मोदी ही चाहिए, आएगा नहीं, चाहिए ही मोदी, चाहिए ही मोदी,
मोदी ही आए, चाहिए ही मोदी, सब चीजें भूल जाएंगे।
सब चीज़ें भूल जाएंगे, चाहिए ही मोदी।
बारह सौ का गैस सिलेंडर, सौ के पार पेट्रोल।
अरे तो भाई बारह सौ का आ रहा है, लेकिन ये भी तो देखो दुनिया ने तरक्की भी तो कितनी की है। आज जीडीपी जो है, ठीक है, अब जीडीपी के साथ ही चलेंगे ना, ये ऐसे थोड़ी ना कि बाहर जो डॉलर है आज भी वो पहले साठ रुपए का था तो आज भी साठ रुपए का रहेगा, वो तो चीज़ें बढ़ेंगी ना।
मोदी जी कहते थे जब भी रुपया गिरता है तो समझ लो देश की इकोनॉमी गिरती है, और आज देख लो क्या हालात है,
तो देश, अरे भाई पहले भी तो गिर ही रहा था, अब पहले कौन सा चढ़ रहा था। और ये जो कोविड में जो अपना गिरा है, ठीक है, आप दूसरे देशों की बात करेंगे, ठीक है, तो दूसरे देशों में ज़्यादा गिरा है, हमने तो फिर भी मेंटेन कर रखा है। और ये हर किसी के बस की बात नहीं है, हमने दुनिया को मदद भी दे दी साला, फिर भी हम बराबर पे बैठे हैं,
फिर भी बराबर पे हैं। पूरे भगत लग रहे हैं आप तो मोदी जी के,
फिर भी बराबर पे बैठे हैं। मोदी के भक्ति हैं।
मोदी का कोई भगत नहीं है, क्योंकि वो एक ऐसा प्रधानमंत्री है कि लोग काम पे काम पे डिपेंड है, कोई उनके भक्ति पे डिपेंड नहीं है। और इसलिए देश की जनता नहीं, सभी बुजुर्ग, युवा, नौजवान सभी मोदी के ऊपर भरोसा करते हैं। क्योंकि congress इतना लंबे वर्षों तक था, इन्होंने अगर गरीबों के लिए क्या एक योजना पहुंची थी? क्या ये जब राहुल गांधी जी आज कहते हैं सम्मान किसी किसान जनधन योजना, ये गरीबों तक पहुंच रही है, और उसका गर्भवती माताओं का जो पैसा मिलता है ये गरीबों तक पहुंच रहा है, क्या ये राहुल गांधी जी नहीं कर सकते थे? उन्होंने बोलते मैं किसानों के लिए कर दिया, क्या इनके इनके लंबे वर्षों तक ये भी तो छः हज़ार रुपये दे सकते थे किसानों को? ये मोदी जी ने तो डिसीजन लिया है, तो इसलिए कोई मोदी का भक्त नहीं है। हाँ ये है कि मोदी मोदी को चाहने वाले बहुत हैं।
मोदी जी के चाहने वाले भक्त तो भगवान के होते हैं, भक्त कोई मोदी जी के थोड़ी होते हैं।
तो मोदी जी को चाहने वाले हैं।
हम मोदी जी के चाहने वाले हैं, भक्त नहीं है। भक्त तो भगवान जी के ही होते हैं। तो दो हज़ार चौबीस में जो कहते हैं सब लोग आएंगे तो मोदी जी की, क्योंकि मोदी जी मोदी जी की बराबरी कोई नहीं कर सकता। जो मोदी जी देश के लिए काम कर कर रहे हैं, वो राहुल गांधी जी हो या केजरीवाल जी हो, वो कोई नहीं करे, नहीं कोई कोई नहीं कर सकते। ये सिर्फ एक प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं।
आपका क्या नाम भाई साहब?
मेरा नाम पारस है।
तो क्या लगता है 2024 में
मैं कहता हूँ दो हज़ार चौबीस में नरेंद्र मोदी ही डेफिनेटली आएंगे।
क्यों आएंगे?
उनके कामकाज बहुत अच्छे हैं और उनके बराबर का कोई नेता नहीं है। एक तरफ राहुल गांधी, एक तरफ ममता बनर्जी, एक तरफ नीतीश कुमार, ये सारे एक हो चुके हैं।
अच्छा,
अगर ये सारे एक भी हो जाएंगे ना तो भी नरेंद्र मोदी को हटाना बहुत मुश्किल है। वो एक चेहरा इन सब पर भारी पड़ जाएगा, बिल्कुल डेफिनेटली भारी पड़ जाएगा, क्योंकि उनके कामकाज बहुत अच्छे है।
एक चेहरा भारी पड़ जाएगा। कैसे भारी पड़ेगा?
उनकी उन्होंने जो पॉपुलेशन, उन्होंने जो पॉपुलैरिटी अपनी हासिल करी है ना, वो नाम जो नरेंद्र मोदी है, मैं कहता हूँ ये ना कभी आएगा ना कभी आ सकता है ऐसा चेहरा।
अच्छा,
ये चेहरा भगवान चाहिए। और चौबीस में तो ये बनेंगे, उसके बाद जब अट्ठाईस में होंगे तो YogiAdityanath आएगा, उनतीस में YogiAdityanath आएगा, उसके बाद श्री YogiAdityanath.
उनतीस में
और चौबीस में चेहरा नरेंद्र मोदी ही रहेंगे।
इतनी महंगाई, बेरोजगारी, सब चीजें छोड़ दी।
महंगाई बेरोजगारी तो ऐसे रहेगी, क्योंकि बेरोजगारी में सबको जॉब नहीं मिल सकता है। मोदी जी खुद कहते हैं कि आप खुद अपना काम कीजिए, ये नहीं कि सबको जॉब मिल जाएगा। ऐसा नहीं हो सकता कि हमारे सबको जॉब मिल जाएगा। तो मैं कहता हूँ कि अगर आदमी अपना खुद काम कर सकता है, रेडी भी लगा रहे हैं लोग, कुछ ने अपने कारखाने खोल दिए। अभी जो इंदौर में अभी हुआ था, बहुत बड़े बड़े वहाँ पे N R N R I आए थे, उन्होंने अब वो अपने प्लांट लगाएंगे, जॉब देंगे, प्राइवेट जॉब मिलेगा सबको। जॉब नहीं मिल सकता, सरकारी जॉब नहीं मिल सकता, ये तो कभी हो ही नहीं सकता कि सबको जॉब मिल जाए।
और राहुल गांधी कहते हैं कि बांट देते हैं लोगों को हिंदू मुसलमान में,
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, कोई नहीं बांट रहे। मैं कहता हूँ कि नरेंद्र मोदी जैसा चेहरा ना कभी आएगा ना कभी आ सकता है। उनके बाद YogiAdityanath ऑप्शन है और कोई ऑप्शन ही नहीं है। राहुल गांधी की
तो राहुल गांधी का क्या होगा जो ये भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, पैदल पैदल घूम रहे,
वो यात्रा कर रहे हैं, वो अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन मोदी को हराना मुश्किल है जो चौबीस में है। मैं कहता हूँ नामुमकिन है, चौबीस में डेफिनेटली मोदी जी आएंगे। हाँ, लेकिन ये होता है उनकी सीटें काफ़ी हद तक बढ़ जाएंगी राहुल गांधी की, बट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही बनेंगे।
मोदी की सीट बढ़ जाएंगी।
उनकी सीट सीटें डेफिनेटली बढ़ेंगी, क्योंकि जो उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा करी है उनसे यूथ काफ़ी फॉलो कर रहा है उनको। लेकिन नरेंद्र मोदी चौबीस में दोबारा पक्का आएंगे।
तो चौबीस में मोदी ही है,
मोदी ही है पक्का, मोहर लगा के है, पक्का आएंगे दोबारा से।
तो ये सारी चीजें आपको नहीं नजर आ रही है जो सब हो रहा है?
बेरोजगारी है, क्राइम हो रहा है, ये एकदम से नहीं रुक सकता है। अगर हम राहुल गांधी को ले आएंगे जब भी बेरोजगार रहेगा, सब युवा को नौकरी नहीं मिल सकता, ये तो इम्पॉसिबल है। जनसंख्या बढ़ती जा रही है, या तो जनसंख्या को रोकिए या तो नरेंद्र मोदी तो बढ़ता रहेगा। उनके जो कामकाज है उन्होंने डिजिटल इंडिया कर दिया है। आज हम फ़ोन से पेमेंट करते हैं, बुढ़ापा पेंशन लगा लो, सब कुछ ऑनलाइन आती है, राशन कार्ड भी ऑनलाइन हो चुका है। पहले सब कुछ हो जाता था, लेकिन अब कोई भी दो नंबर काम नहीं कर सकता है। धीरे धीरे और बढ़ता जा रहा है। इससे नरेंद्र मोदी डेफिनेटली बीजेपी ही आएगी चौबीस में।